टूडेंट्स वेलकम, अज़द अपना टॉपिक है नेचर ओफ एजुकेशनल साइकोलोजी, जिड़ा सिख्या मनोव ज्याना ओधी परकिर्थी किस तरहां दिया, सुभा किस तरहां दाई क्योंकि जिदो हुँए इसी किसे भी कंसेप्ट नूँ पढ़ देया, जैस आठीकोल कोई कंसेप्ट ओन दाई, तो ओधी कुछ नो कुछ क्रेक्टरिस्टिक्स हुन दियाने, जा ओधी कुछ नेचर देविच कुछ ऐस तरह ने गला हुन दियाने, जिड़ियां के उन्हुँ सानु वदियत रिके के ना समझण देविच मदद कर दियाने, फ्रस्ट है एन अपलाइड साइंस, एक विवहारिक विज्यान, उन्हों अद्यूकेशनल साइकोलोजी की है, एक Koligan की एक का विवहारिक विज्यान है, क्यों है? क्योंकि है मनों विज्यानिक सिदानता दी हु क्योंकि जेड़ी psychology है वो अलाग चीज है जेड़ी educational psychology हो different है मीनसे ओ psychology जीनों सी education देविच वर्त रहे हैं apply कर रहे हैं applied कर रहे हैं किस चीजनों जेड़े psychological principles ने उनना नो education देविच यूज कर देविच यूज कर देआ इट मीन से हीक applied science है next is a positive science एक तरना आत्मिक वग्यान होन जेड़े educational psychology है एनों positive science भी कहा जन्द है यह कोई अधर्शात्म के वग्यान नहीं मिन्द कोई idealistic science नहीं है है एद़ पाव किये कि है सिख्य के तत्ता नों उसे तरह ब्यान कर दिये मिन्द जेड़े educational elements ने उन्द नों उसे तरह किनाल ब्यान कर दिये जिवें दो हैगेने ना कि उन्द बारे कोई अपना निरिना दिन दिये कोई अपना decision नि दिन दि जेड़ी चीज है उन्द उसे तरह किनाल ही describe कर दिये इस प्रकारे की कर दिये के बच्चयान दे जेड़े सबांद दे विच जेड़े नियम बने हुए ने उन्द नों उमें स्टड़ी कर दिये ते की होना चाहिए तो दे बारे एदे विच गल नहीं किती जान्दी इस करके की है positive है में जेड़े विच कोई जेड़े negativity है जा कोई जेड़े suggestions ने वो परवाइड नहीं किते जान्दी next is a social science एक समार्जी के विग्यान और educational psychology एक social science भी है जेड़ी educational psychology है ही व्यक्ति दा अध्यान सिख्या दे पाखतों कर दे सिख्या दे पाखतों व्यक्ति की होच है ओदे बारे इच गल किती जान्दी है होने इस देज़े नतीज़े नहीं हो सारे व्यक्तियां ते इसी लागू कर सकते है इस तरह है कि यह एक social science है means पूरे समाई देख जिनने लोग रह रहे ने इसी उना तेदी वर्तों कर सकते हैं किसे एक व्यक्ति लिए कोई जेड़ी different educational psychology हो अपलाई नहीं होंदी next है एक सिखे विग्यान and educational science होन अपने पर्योग दे पक्षू जेड़ा सिख्या मनव विग्यान हो के वल सिख्या दियां समस्या वान दे नाली से बंद रहे दे कि जेड़ी educational problems education दे फिल्ड दे विच आ रहे हैंने educational psychology दे विच स्टेड़ी किते हैं देख्या जन्द है किस तरह ने जेड़ी समस्या वान रहे हैंने होंच जेड़ी सदारन मनव विग्यान है मिंज के जेड़ी general psychology है ओकी कर दिया व्यक्ति दे विवहार नूं जीवन दिया अनेका सिथियां दे विच जेड़ी स्टेड़ी है ओ दे विच किती जन्द है बट जेड़ी educational psychology है ओहो सिर्फ सिख्या दे खितर नाली सबंदित है इस कारके सेनों की कहांगे इट्स एन educational science नेक्स्ट है a specific science एक विशेशी करित विग्यान भी है specific होंद स्पैशल खास मनो विग्यान दे जेड़ा विग्यान है अपने आपने विच सदारन है ए मनुखी मन्दी जेड़ी study है ओ करते जेड़े educational psychology है इन जेड़े एक्स्टर विच्छों केवल कुछ ओ जेड़े principles ने ते facts से होना नुलिया है जेड़े के teaching learning process दे लई विशेश ने मुखने लाब देखने ते उपयोगी ने हो रहाधे चा कोई ज़एं एक्स्त्रा गल्ला ने उहो डिसकास नहीं हूंदिया नेच्टर आए हो प्रेक्टिकल साइंस हुण ज़एं एज़गी साइककॉलोजी है कोई कलप नाजीनों सी कहना एमेजिनेशन जा कोई आईडिया नहीं है कोई खीडिया नहीं है होन जड़ा टीचेर है हो जदों भी प्रार है हर एक लेवल ते ओकी कर दाए educational जड़ी psychology है ओधे विच जड़ा ग्यान है मी जीदे बेशते बच्चानूं कि में समझना है कि में प्राणा है कि हो ज़ी method यूज करने है उनों वर्तों दी विच हो लेके ओंदे ते जड़ी एकरसी के है भी effective teaching की में होईगी ताहो जड़े educational psychology है एदे तो बिना possible नहीं है next है a growing and developing science हो जड़ी educational psychology है एदे ग्रो कर रही है डेवल्प हो रही है educational psychology दे जड़ा ग्यान है education दे फील्ड दे विच्चे जड़े लगातार खोजा हो रहे है ओदे करकी हो रहे विक्सित हो रहे ते मनुख़़ी प्रकृती नारी सबंदेत है कि मनुख़़ी जड़ी nature है प्रकृतिय हो कि हो ज़ी है मनुखी परकृती नार सबांदित जेड़े नमे ताथने हो डूंगेने के इनना नो चंगी तरान लब्या नहीं जा सकदा क्योंकि हरे एक व्यक्ति नो समझना बहुत अख है कुछ आस्पेक्ट से ऐस्तरा ने हुन देने जिनना नो उसी डीपली नहीं समझ सकदे इस करके जेड़े खोजाने उनना नार रुजाना मुनखी सबा आ नार सबांदित जेड़े नमे ताथने हो सामने आ रहने तेहे जेड़ा सिख्या मनो वग्यान है विग्यान लगातार एहे विक्सित हो रहे है एन अकडेमिक डिसिप्लिन एक विद्यक अनुशाषन विए है उन्हां एंडरसन ने की कहा कि जेड़े एजुक्विशनल साइकोलोजी है एक अकडेमिक डिसिप्लिन है स्टार्टिंग दे विच ए सिर्फ जड़ा हिूमन बिहेवियर है एड़े दी फोकस कर दी सी कि पुरा जड़ा रिजल्ट है सेम साबते अपलाई कर सकते हुए सूचना ज्यान एड़े जड़े सिदांत ने ते विद्याने ओ सारे कुछ जड़े एजुकेशनल साइकोलोजी है ओदा ही विशावस्तू बंदा है मिनसे ता कॉंटेंट बंद जाना जीदे विच हरतरा दी स पूचना ज्यान ते जड़े दे प्रिंसिपल्स ने ते विद्याने ओहो एजुकेशनल साइकोलोजी दा विशावस्तू ने नेक्स्ट जड़े नाइंथ पॉइंट पॉइंट आ हुए इंडिपेंडेंट सब्जेक्ट हुने हिक स्तुंतर विश है जड़े एजुकेशनल स पूर्ण मजबूत परवाशाले विशाल ते अमीर तथा ते अंकड़ेंदा संग्रे है तेद कोड़ अपनी खोज विदी भी है इस तरह है एक स्तुंतर विशाई जिदे कोड़ सूर्ज वांग अपनी रोश्नी है मिन्स इंडिपेंडेंट जिनों से कहने के दूसरे यां अगे है साइंटिफिक अप्रोच उन जड़ी एदुकेशनल साइकोलोजी है यह जड़ी रूडिवादी विशे ने रूडिवादी मीन्स जिना नों से कहने भी सोच जिना दी पुराणी है उन्ना विशे ने वांग रूडिवादी दृष्टिकों नहीं रख़दा जड़ जिना दी साइंटिफिक टांग देना जड़ी पुष्टी है मिन्स जिना नों प्रूफ किता जा सकते ते बच्चे दे बिहेवियर ते दी जड़ी एदुकेशनल प्राबलम्स ने उन्ना दा हालल अबबन दे लिए जड़ीयां साइंटिफिक मेथड़्स ने उन्ना रिवर नेक्स्ट है रिमेडियल अप्रोच उप्चारात्मक और निदानात्मक दृष्टी कौन हों जड़ी एदुकेशनल साइकोलोजी है किदी जड़ी नेचे रहो है उप्चारात्मक है क्योंके इस तरह ही वाख़क जड़े नियम ने सिदा आंत ने ते जड़े वग्यानक वि ने पता लगा जनके ते फिरना कार्ना ने हूं दूर कीद नहीं है जड़े नाल ज़खे ऐग के अउक तीरा है सब्जेक्ट आहा इना सारे ऊंस। स्टड़ी भी कर दे केड़े रीजन ने उनना रपता भी लोगां दे उस तो बाद दूर करन दे ली जड़ी मंदल रेमिडी एक तरीके जड़ी तुसी कलो भी मेडिसन दी तरह काम कर दे तो ना समस्यावनों है दूर कर दे नेक्स्ट रहे हैं यूनिवर्स लाइजेशन पामी जड़ी एजुकेशनल साइकोलोजी है एदे सिट्टे दूसरे जड़े पौतिक वग्याना वांग मींद जड़ी आसी होर साइंसेज पढ़ देयां उनना ने वांग ज़्यादा यूनिवर्सल नहीं हैगे सरवयापक नहीं हैगे अगर असी देखो बच्चे अब बच्चे अगा पामी जड़ी आसी पढ़ देयां कि यूनिवर्सल लाइजेशन है इदेविच असी इनननों यूज कार सकते हैं अगर असी देखो बच्चे अनों रेडी करने ता उदली मॉटिविशन ज़रूरी है अगर असी चौन है कि बच्चे अपने कामदेश चो परफेक्ट हो जान इट मीन्स दे नीड मोर प्रेक्टिस जिनने सी प्रेक्टिस कर आमागे ता वो यूनिवर्सल है क्योंकि सारे ब बच्चे ट्वैलव ही पॉइंट्स सीगे ते होर कुई इनना वदिया मटिरियल किदे भी अवेलेबल नहीं हुया मैं उम्मीद कर दिया तुसी फेर भी तो अपना जेड़ा टॉपिक अवदे टांग ना प्रपेर कर लोंगे थैंक्स फॉर पॉच्चिंग